हाय गाइस, हम आज आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ जो आपको बहुत पसंद आने वाला है। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। नैना एक छोटी सी प्यारी लड़की थी। उसकी माँ उसको बहुत प्यार करती थी। अच्छा खासा ज़िंदगी के दिन चल रहा था कि एक दिन अचानक से नैना की माँ बीमार हो गई और उसमें मृत्यु हो गई। नैना अकेली रह गई। मन ही मन में याद कर कर रोती रहती थी और उसकी ये हालत को देखकर उसके पिताजी मोटू ने उसको समझाया, बेटा तुम चिंता क्यों करते हो, तुम्हारी माँ को मैं लाऊंगा। सच्ची? हाँ, मेरी माँ कहाँ रहती है? वो देखो आसमान के, क्या मेरी माँ नीचे नहीं आएगी? आएगी, ज़रूर आएगी, लेकिन उसको रूप बदल जाएगा, वो पहले जैसे नहीं होगी। ऐसा क्या पापा? वो इसलिए कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। वो नीचे आने की इजाज़त तो देंगे, लेकिन रूप बदल देंगे। क्या हुआ पापा? होगी तो मेरी मम्मी ही ना, हो सकता है उसका स्वभाव भी बदल जाए। क्या हुआ पापा? जब भगवान यही चाहता है तो हम क्या कर सकते हैं। असल में नैना को उसके पापा मानसिक रूप से तैयार कर रहा था। थोड़े दिन बाद रेबा नाम की लड़की को शादी कर कर घर में लाए और नैना को बोले, देखो नैना, तुम्हारी माँ आ गई। नैना खुशी हो गई और बोला, मम्मी मुझे छोड़कर तुम कभी मत जाना, तुम हमेशा मेरे साथ ही रहना। नहीं, कभी छोड़कर नहीं जाऊंगी। शुरू में तो रेबा नैना को बहुत प्यार किया, लेकिन अगले ही साल रेबा को एक बेटा हो गया। उसकी वजह से उसका स्वभाव बदलने लगा और रेबा उसको बोझ समझने लगी, फिर उसको परेशान करने लगी। रेबा सारे घर के काम नैना से ही करवाती थी। गलती होने पर नैना को मारती थी। मोटू तो दिन भर काम करने के लिए चले जाते थे और उसको पता भी नहीं होता था रेबा नैना से क्या स्वभाव करती है। एक एक दिन बहुत गर्मी पड़ रही थी। रेबा नैना को आवाज़ देकर कहा, नैना एक गिलास पानी लाना। नैना पानी लेकर आई, लेकिन पानी ठंडा नहीं था। रेबा ने उसके ग्लास को लेकर उसके मुख पर फेंक दिया। नैना के मुख में ग्लास लगने की वजह से खून बहने लगी। अपनी माँ को याद कर कर रोने लगी। उसी समय वो नैना के पिताजी मोटू आ गए। उसने नैना के मुख में खून बहता हुआ देखा और गुस्से से लाल हो गए। रेबा, ए नैना के मुख में खून कैसा, मुझे क्या पता, कहीं गिर गई हो।
लेकिन मोटू ने गिलास और पानी पड़ा हुआ देखकर उसे सारा कहानी समझ आ गया था। मोटू ने रेबा को पिटाई भी लगा दी। दूसरे दिन मोटू काम करने चला जाता है। रेबा ने पूरे दिन नैना को खाना खाने नहीं दिया। मम्मी, मुझे बहुत ज़ोरों की भूख लगी है, मुझे तुरंत कुछ खाने के लिए दो। रेबा ने कहा, तू तो इसकी ही लायक है, तुझे तो मैं खाना खाना नहीं दूंगी। अच्छा तो यही रहेगा, तू कहीं जाकर मर जाती, कुछ नहीं तो गांव के बाहर जो एक नदी बहती है उस पर जाकर डूब के मर जा। नैना रोती हुई बोली, ठीक है मम्मी, जाती हूँ। और नैना बाहर आकर नदी के ओर चली। रात में जब मोटू घर आए तो रेबा से बोला, नैना कहाँ है? रेबा चुप हो गई। बोलती क्यों नहीं, नैना कहाँ है? जल्दी से बता दो, नैना को तुम कहाँ भेजा है? रेबा ने कहा, मैंने नैना को नदी में डूबने को कहा था। रेबा रोती हुई बोली, मुझे माफ़ कर दो, नैना मुझे मिली तो मैं उसको और परेशान नहीं करूँगी।